मुझे नहीं पता ये वीडियो जब आप देख रहे हो तो ये टॉपिक ट्रेंडिंग पे है या नहीं, क्योंकि अभी तक ये टॉपिक ट्रेंडिंग पे नहीं आया है, लेकिन I hope कि विद इन अ वीक ये टॉपिक जो है ट्रेंड पे आ जाए। सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले यार, जैसे मैंने अपने दूसरे चैनल पे एक रखा है कि भाई आप मेरे टारगेट को हिट करा दो, और आप लोग बहुत प्यार और दुलार से उस टारगेट को हिट कर देते हो, तो I hope कि आप इस चैनल पे भी वही करोगे। इस वीडियो पे चाहिए मुझे ज्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ दस लाइक्स। दस लाइक मिल गए, I will just like a नंगा नाच। No I mean it man, I mean it. मतलब ऐसा नहीं कह रहा हूं कि बस बोल रहा हूं, आई विल डू लाइक नंगा नाच, समझ में आ रहा है? लाइक सौरभ दादा और जितने भी लोग खुशी से पागल होकर नंगा नाच करते, बिल्कुल उनके तरह। तो चलो यार बहुत हो गया ओवरव्यू, अब सीधा आते हैं टॉपिक पे। टॉपिक ये है कि यार ये जो चैनल है मेरा एड इन्फो टीवी, अभी इसका चैनल का नाम भी चेंज होने वाला है एंड मैं सजेशन दूंगा आप लोग यार जाकर के वोट करना कि इस चैनल का नाम चेंज करके क्या रखना चाहिए, कोई आलतू फालतू मत नाम दे देना भाई। तो मैं कह रहा था कि ये जब चैनल स्टार्ट हुआ था तो मैंने बिग बॉस के वजह से ये चैनल स्टार्ट किया था कि मेरे पास में इस चैनल को स्टार्ट करके कंटेंट की अगर कमी नहीं होगी तो वो होगा रीजन सिर्फ और सिर्फ बिग बॉस, और सौ दिन के लिए तो मैं कंटेंट ले ही आऊंगा क्योंकि बिग बॉस सौ दिनों के लिए चलता है। तो इस बार जो है हमारे सलमान भैया ने मिलकर के और जितने भी एंडमॉल वाले हैं इन सभी ने मिलकर के ये सोचा कि <coughs> कोरोना नहीं हुआ है बॉस, कोरोना नहीं हुआ है, I am suffering with cold and fever, so let it be. तो एंडमॉल और जो भी क्रिएटर है इस शो के, उन सभी ने मिलकर के ये सोचा कि इस शो को जो है टीवी पे लाने से पहले हम लोग ओटीटी पे लाएंगे। और आप सबको पता है कि यार लोग क्या करते हैं, भेड़ चाल चलना शुरू कर देते हैं, जो भी ट्रेंड पे रहता है उसी को हम फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो भाई इस बार जो है टीवी वालों ने ट्रेंड फॉलो किया कि भाई पिछले दो साल से जो है लोग सिर्फ और सिर्फ ओटीटी पे आकर के कॉन्टेंट देख रहे हैं, तो हम भी अपना जो कॉन्टेंट कहेंगे इसको, अरे घंटा, इसको भंडी रोना कहते हैं यार, जाने दो। तो जो भी है इनका जो कंटेंट है वो आकर के ओटीटी पे रिलीज किया जाएगा और ज्यादा से ज्यादा लोग आकर के देखेंगे। और इनका हाइप मेन ये है कि इसमें वो सारी चीजें दिखाई जाने वाली है जो कि टीवी पे नहीं दिखाया जा सकता है। भाई ये वैसे भी काफी सालों से चल रहा है। तो भाई मैंने इस वजह से ये चैनल स्टार्ट किया था कि भाई मुझे देखने को मिल जाएगा। अब मैंने ये देखना बिल्कुल पूरी तरह से बंद कर दिया है क्योंकि I am not so interested for this show because it was a reality show. पर जैसे जैसे हम लोग जो है इसके अंदर में घुसना शुरू करते पता चलता है यार कि ये पूरी तरह से स्क्रिप्टेड होता है और शो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए अपने तरफ से वो सारे मसाले डाले जाते हैं जो कि हमें बहुत ज्यादा अच्छा लगे। तो फिलहाल का कंटेस्टेंट गेस कर सकते हो कौन है? भाई मैं सच बता रहा हूँ, ईमानदारी से बता रहा हूँ, इस शो के ऊपर मैं जरा भी रिसर्च नहीं किया मैंने, और मैंने बोला कि मुझे ये शो देखना ही नहीं है, लेकिन अचानक से कुछ ऐसी चीजें हाथ लग गई जिसके बाद से थोड़ा सा इंटरेस्ट बना क्योंकि मुझे अपने चैनल के लिए कंटेंट मिल गया। मुझे अचानक से ऐसी चीजें हाथ लग गई जिसको देख के मैं शॉक्ड हो गया, और मैं ही क्या पूरी की पूरी ऑडियंस समझ चुकी होगी कि बिग बॉस वाले क्या करते हैं, जहां पे मिले टीआरपी वहां पहुंचे बिग बॉस। तो भाई बिग बॉस वालों ने इस बार क्या किया, सोचो सोचो क्या किया होगा। ओके गेस कर लिया, कमेंट में जाके लिख दिया, नहीं लिखा कोई बात नहीं, मैं बताता हूँ। हमारे राज कुंद्रा साहब के ऊपर में जो केस चल रहा है ना वो बहुत ही बड़ा हॉट टॉपिक है अभी के टाइम पे, और ना जाने कितने हफ्तों तक रहेगा, हो सकता है महीनों तक रहे, और उसके बाद से फिर मामला ठंड हो जाएगा। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि लोगों ने कभी करण जौहर, कभी सलमान खान, कभी एसएसआर, इन सभी के ऊपर मैं अपना अपना मुद्दा उठाया और अपने हिसाब से एक तरह का आंदोलन चलाया होगा यार। तो भाई इस बार इन लोगों ने उठा के लाया किनको? उनकी साली साहिबा को। हाँ Shamita Shetty यानी शिल्पा शेट्टी की बहन। और पता है उनको उठा कर लाने का रीजन क्या है? बिकॉज़ हॉट टॉपिक है और वो कहीं ना कहीं उस केस से रिलेटेड है। मतलब कुछ नहीं तो फैमिली मेंबर तो है ही। अब भाई इनको उठा करके लाया गया और इन लोगों ने फिर से हर साल की तरह, हर कंटेस्टेंट की तरह, हर कंटेस्टेंट नहीं बोलेंगे, उन सभी स्मार्ट कंटेस्टेंट की तरह इन लोगों ने कैमरा पे हक दिया। अब ओटीटी पे डालने के समय में बिग बॉस ने यह सोचा होगा कि यार फटाफट डालते हैं और उस टाइम पे एडिटिंग करने में चूक हो गई। और चूक ये हो गई कि भाई वो लोग जो भी हग रहे थे आपस में मिल करके <laughs> वो लीक हो गया। और मतलब लीक क्या हो गया? टेलीकास्ट हो गया कि मुझे नहीं पता मैं यहाँ पे आके क्यों फंस गई हूँ। और उसके बाद से जो है कुछ ऐसी बातें हुई जिसमें यह समझ में आता है कि मेरे कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा हुआ तो है कि मुझे कितने हफ़्ते तक टिकना है तो मुझे उसका कोई डर नहीं है। मतलब हम सब के सब चूतिए बैठे हुए इधर पे। मतलब आप, हम जो लोग बाहर बैठ करके ये शो देख रहे होते हैं और अपने पूरी जी जान लगा करके अपनी फ़ैन फॉलोइंग दे रहे होते हैं इनको कि भाई मुझे ये बंदा पसंद आ रहा है, इस बंदे को बचा के रखो और इस बंदे को एंड तक लेकर के जाओ। और इसे हम जो है फ्यूचर आने वाले टाइम पे किसी एक झंडू से सॉन्ग के छोटा सा शॉट में देखना चाहते हैं। तो भाई ये सारी चीज़ जो हम करते हैं ना, वो सबका सब पागल बनाते हैं ये लोग। क्यों मालूम है? क्योंकि इन लोग पहले से फिक्स रखते हैं यार किसको कितने हफ़्ते तक रखना है, और उस बीच में अगर इन लोगों ने कुछ ऐसा कांड कर दिया शो के अंदर में तो भाई इन लोगों को जो है और कंटिन्यू किया जाता है, क्योंकि भाई लोग एंजॉय कर रहे हैं, लोग इनके बारे में ट्रेंड चला रहे हैं, ट्विटर पे, यहाँ वहाँ हर जगह पे, यूट्यूब पे वीडियो बना रहे, सब कुछ कर रहे हैं। तो भाई इनको जो है ना हाइप और मिलती रहनी चाहिए, भले से ये लाख गुना गलत क्यों ना हो, लेकिन उसके बावजूद हम जो है इनको पूरे तरह से सपोर्ट करेंगे और इनको एंड तक लेकर के जाएँगे। मुझे आज तक नहीं समझ में आया ये बिग बॉस वाले क्या करना चाहते हैं और हमें क्या दिखाना चाहते हैं और एंड ऑफ़ द टाइम मतलब जब ये शो खत्म हो जाता है तो उस सभी लोगों के साथ में करते क्या है ये लोग? मुझे तो नहीं पता यार क्या करते। ओह अच्छा हाँ समझ में आ गया। सलमान भाई के किसी ना किसी फ़िल्म में जो है उनको काम मिल जाता मतलब जस्ट लाइक रोजी रोटी टाइप। बहुत सारे लोगों ने बोला हाँ ठीक है, हमें फिर भी मज़ा आता है। बिकॉज़ वी लव टू झांकना टू अदर पर्सन लाइफ हाँ दूसरे के लाइफ में क्या हो रही है, हमें झांकना सबसे ज़्यादा पसंद आता है। तो भाई, समझ पा रहे हो ना बिग बॉस अभी किस लेवल पे जा रहा है। एंड आई होप कि ये छह हफ़्ते के बाद भी ओटीटी पे ही रहे कलर्स पे ना जाए, कुछ ऐसे कांड हो जाए जो भाई ओटीटी का चीज़ ओटीटी पे रह जाए। भाई, अगर आप सच्ची में कॉपी कर रहे हो बिग ब्रदर तो वहाँ पे यार बहुत सारी चीज़ें होती है, वो सारी चीज़ भी कर ही लो। And I will not surprise कि यार कुछ सालों के बाद में जो है वो सारी चीज़ों भी करना शुरू कर देंगे और उसके बाद से जो है लोग उसे भी इंजॉय करेंगे शायद। सो, आपको क्या लगता है ये Shamita Shetty को क्यों लाया गया? Shamita Shetty ने जो अपने मुँह से कबूल लिया ऑन कैमरा भाई उसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन पे जाकर के बताओ तो सही यार। और आप लोग बिग बॉस देख रहे हो?